दोस्तों फिर साल 2013 में फिल्म आई माई के अचरा बाबूजी के दुलार। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में बबलू राय और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों साल 2013 में फिल्म आई Dildaar Sanwariya. दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में यश कुमार मिश्रा, अंजना सिंह और Ritu Singh ने साइड रोल किया था और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2014 में फिल्म आई दिल सजना के। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई दुलारा। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में चिंटू पांडे और तनुश्री के साथ Ritu Singh भी नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2015 में फिल्म आई बिन बजाव सपेरा। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में पवन सिंह, यश मिश्रा और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2017 में फिल्म आई स्वर्ग। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में अरविंद अकेला, कल्लू, Ritu Singh और निधि झा नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2017 में फिल्म आई जिगर। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में निरहुआ, अंजना सिंह और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2017 में फिल्म आई मेहंदी लगा के रखना। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में खेसारी लाल यादव, काजल राघवानी और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2017 में फिल्म आई हम है लुटेरे। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में यश कुमार मिश्रा, पवन सिंह और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2017 में फिल्म आई रब्बा इश्क ना होवे। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में अरविंद अकेला, कल्लू और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2018 में फिल्म आई संघर्ष। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में खेसारी लाल यादव, काजल राघवानी और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2018 में फिल्म आई सरकाई लियो खटिया जाड़ा लगे। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में अरविंद अकेला, कल्लू और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2018 में फिल्म आई कसम पैदा करने वाले की। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में यश मिश्रा और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2018 में फिल्म आई बद्रीनाथ। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में Ritu Singh, अंजना सिंह और संजय पांडे नजर आए थे और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2019 में फिल्म आई स्पेशल एनकाउंटर। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में राकेश मिश्रा और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2019 में फिल्म आई बागी। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में खेसारी लाल यादव, काजल राघवानी और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई।
दोस्तों फिर साल 2019 में फिल्म आई मंजिल की तलाश। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में गुंजन सिंह और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2019 में फिल्म आई रैम्बो राजा। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में संजय मिश्रा, प्रियंका पंडित और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2020 में फिल्म आई दिल की बाजी। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में गुंजन सिंह और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2021 में फिल्म आई यूपी चौंसठ। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में प्रमोद प्रेमी यादव और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2021 में फिल्म आई बाप जी। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में खेसारी लाल यादव और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2021 में फिल्म आई भाई भाई के प्यार। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में राकेश मिश्रा और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2021 में फिल्म आई वंश। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में गौरव झा और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2022 में फिल्म आई जिंदगी बन गए हो तुम। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में गणेश गुप्ता और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2022 में फिल्म आई मेंटल आशिक। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में सावन कुमार, विशाल सिंह और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2022 में फिल्म आई लंका में सीता। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में निसार खान और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2022 में फिल्म आई तुमसे अच्छा कौन है। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में शुभम तिवारी और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2022 में फिल्म आई भागवत गीता। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में गौरव झा और Ritu Singh नजर आई थी और ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फिल्म साबित हुई। दोस्तों फिर साल 2023 में फिल्म आई भूल भुलैया। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में काजल राघवानी, गौरव झा और Ritu Singh नजर आई थी। दोस्तों इस मूवी का टीवी प्रीमियर किया गया था। दोस्तों फिर साल 2023 में फिल्म आई ससुराल का दीवाना। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में समर सिंह और Ritu Singh नजर आई थी। दोस्तों इस मूवी का भी टीवी प्रीमियर किया गया था। दोस्तों फिर साल 2023 में फिल्म आई सिंदूर दान। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में गौरव झा, शुभी शर्मा और Ritu Singh नजर आई थी और इस मूवी का भी टीवी प्रीमियर किया गया था। दोस्तों फिर साल 2023 में एक मूवी का ट्रेलर आया था अपराधी। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में खेसारी लाल यादव और Ritu Singh नजर आई है और इस मूवी को अभी रिलीज नहीं किया गया है।
दोस्तों साल 2020 में फिल्म आई मेहंदी लगा के रखना थ्री। दोस्तों इस मूवी के लीड रोल में खेसारी लाल यादव, सहर अफशां और Ritu Singh नजर आई थी। दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई।